आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ Oken CamScanner एप्लीकेशन को आप अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करेंगे। तो गाइस अगर आप भी जानना चाहते हो Oken CamScanner एप्लीकेशन क्या है और इस एप्लीकेशन को हम अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करें तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। तो गाइस सबसे पहले इसके लिए करना क्या होगा, प्ले स्टोर के अंदर आना है, Oken CamScanner एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में डाउनलोड कर लेना है। इसके अलावा गाइस अगर आप जानना चाहते हो इस एप्लीकेशन के रिव्यूज़, रेटेड वगैरह देखना चाहते हो, इसके ऐप बारे में और भी जानकारी चाहिए तो अबाउट this app का ऑप्शन मिलेगा, जिसके ऊपर क्लिक करके इसकी पूरी डिटेल आप पता कर सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर इसके रिव्यूज़ देखने हैं तो वो भी देख सकते हो, नाइन्टी के इसके रिव्यूज़ है, फोर पॉइंट सेवन इसको स्टार मिले हुए, थ्री प्लस रेटेड है एंड गाइस टेन मिलियन plus इसकी जो डाउनलोडिंग है। अब कैसे एप्लीकेशन को यूज़ करना है चलिए मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो हम अपने फ़ोन में एप्लीकेशन को ओपन करेंगे और उसके बाद जैसे क्या और गाइस जैसे ही एप्लीकेशन को आप ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद इस तरह से एप्लीकेशन का इंटरफेस आ जाएगा। तो सबसे पहले तो यहाँ पर क्लिक करके इसे क्लोज करेंगे और उसके बाद इस तरह से एप्लीकेशन हमारे सामने ओपन हो जाएगी। तो बेसिकली यहाँ पर क्या होगा कि किसी भी फोटो को क्लिक करके आप उसका जो है डॉक्यूमेंट क्रिएट कर पाएंगे, किसी भी चीज़ को स्कैन करके उसका जो डॉक्यूमेंट है पीडीएफ क्रिएट करना है तो वो भी यहाँ पर आप जो ईजिली कर पाएंगे, ठीक है। अगर आप देखेंगे आ, किसी पेपर के ऊपर कोई लिखा हुआ है, कोई भी लेटर वगैरह है तो उसे डॉक्यूमेंट में क्रिएट करना, उसका पीडीएफ बनाना तो उसका फोटो बन जाएगा कंप्लीटली और उसके बाद उसे पीडीएफ में भी कन्वर्ट आप जो है इजीली कर पाएंगे, ठीक है। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर और भी ऑप्शन मिल जाएंगे, जैसे यहाँ पर आप देखेंगे ये डॉक्स वाला ऑप्शन है, स्कैन करके डॉक्यूमेंट क्रिएट कर सकते हो। टूल्स का ऑप्शन मिलेगा जिसके अंदर आप बहुत सारे ऑप्शन देख पाएंगे। आईडी कार्ड अगर आपको बनाना है तो वो भी बना सकते हो, स्कैन डॉक्यूमेंट है, बुक है, क्यूआर कोड है, टू टेक्स्ट है, यहाँ पर बहुत सारे इसके अंदर और भी ऑप्शन, यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन आप जो है मिल पाएंगे मिल पाएंगे, ठीक है। साथ ही साथ देखेंगे अगर पीडीएफ पर सिग्नेचर अगर आपको ऐड करना है तो वो भी कर पाएंगे। साथ ही साथ पीडीएफ में कोई पासवर्ड क्रिएट करना है तो वो कर पाएंगे, रीड रीड ऑर्डर करना है तो वो भी यहाँ पर पेज को री ऑर्डर भी आप जो कर पाएंगे, ठीक है। इंपोर्ट्स फाइल्स है, कॉलेज मेकर करना है तो सब कुछ यहाँ पर पीडीएफ का वाटरमार्क वगैरह है सेट करना है तो वो भी यहाँ पर आप कर पाएंगे। बहुत सारे इसके अंदर ऑप्शन जो आपको मिल जाता है, ठीक है। ये डॉक्यूमेंट्स वाली फाइल है, इसके अंदर क्या होगा कि जो भी आप डॉक्यूमेंट बनाएंगे वो यहाँ पर सारे दिखाएंगे और कोई फोल्डर वाइज देखना है तो फोल्डर वाइज भी यहाँ पर आपको जो है शो हो जाएगा, ठीक है। इसके अंदर भी आप प्रीमियम लेना चाहते हो तो प्रीमियम भी ले सकते हो, इसकी भी जो प्रीमियम में एडवांस फीचर है वो भी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा और एड फ्री यहाँ पर आपको यूज़ करने के लिए एप्लीकेशन मिल जाएगा, ठीक है। तो जैसे फॉर एग्जांपल हम टूल्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं और यहाँ पर गाइस हम देखेंगे आईडी कार्ड, अगर जो है कोई अगर आपके पास आईडी कार्ड है उसका अगर आपको कोई डॉक्यूमेंट क्रिएट करना है या फिर कोई भी बुक है, कोई भी आप सेलेक्ट कर सकते हो। फॉर एग्जांपल मैं आईडी कार्ड सेलेक्ट करता हूँ, ठीक है। तो मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा, यहाँ पर हम अलाउ पे क्लिक करेंगे, अलाउ पे जैसे ही परमिशन इसके अलाउ करेंगे उसके बाद इस तरह से जो यहाँ पर आप देखेंगे जैसे पैन कार्ड है, आधार कार्ड है, कोई भी यहाँ पर आपको करना है कर सकते हो। जैसे फॉर एग्जाम्पल हम मेक it वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और इस तरह का जो ऑप्शन हमारे सामने आ जाता है, ठीक है। अगर आप गैलरी से कोई लेना चाहते हो तो इंपोर्ट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करके गैलरी से भी कोई फोटो ले सकते हो, डायरेक्टली अगर फोटो आपको क्लिक करना है तो वो भी कर सकते हैं, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल मेरे पास यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ एक कार्ड है, ठीक है। मेरे पास एग्जांपल के लिए मैं आपको बता रहा हूँ, ये वाला मेरे पास कार्ड है, तो इसका फोटो कैप्चर करना है तो अपने हिसाब से आप इसका फोटो कैप्चर करिए। उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे इसका जो है डॉक्यूमेंट आप जो क्रिएट कर पाएंगे, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं इसका डॉक्यूमेंट यहाँ पर जो क्रिएट करने के लिए एक फोटो यहाँ पर कैप्चर करता हूँ, ठीक है।
तो मैंने इसका जो फोटो यहाँ पर कैप्चर कर लिया। अब यहाँ पर जैसे हम इसका फोटो कैप्चर करेंगे उसके बाद यहाँ पर इसका जो फोटो है वो फोटो हमारे फ़ोन में जो ऐड हो चुका है, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको बता भी देता हूँ इसका जो ऑप्शन है वो। अब गाइस यहाँ पर देखते तो ये जो है बैक पेज का ऑप्शन है, फ्रंट पेज यहाँ पर हो चुका है। अब यहाँ पर ये बैक पेज का ऑप्शन बता रहा था। जैसे फॉर एग्जांपल के लिए हमें बैक पेज है अपने आईडी का, तो वो भी यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है और इसी प्रकार से आपको उसको भी जो फोटो फोटो है उसका भी जो फोटो वो कैप्चर कर लेना है, ठीक है। अब यहाँ पर ये दोनों चीज़ हमारे फ़ोन में यहाँ पर जो ये कैप्चर हो चुकी है, ठीक है। अब यहाँ पर इसे एडिट करना है तो अपने हिसाब से आप एडिट भी कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर एक वाला कंप्लीट आए, दूसरे वाले में यहाँ पर इस तरह से बैकग्राउंड भी आ रहा है, तो उसे अगर ऐड करना है तो एडिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और उसके अपने हिसाब से इसे एडिट कर पाएंगे। यहाँ पर लेंगे इस तरह से और उसके बाद डन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, ठीक है। तो ये भी यहाँ चीज़ आ गया और ये इसको भी अगर एडिट करना है तो उसको भी इस तरह से आप जो प्रॉपरली एडिट कर पाएंगे। दोनों चीज़ को यहाँ पर प्रॉपरली आप एडिट करना चाहते हो तो इस तरह से कर पाएंगे। जैसे इसको हम कट करेंगे और यहाँ पर देख सकते हो प्रॉपरली आ चुका है, इसे भी डन करेंगे और डन पे जैसे ही क्लिक करेंगे उसके बाद देखते हैं प्रोसेसिंग पे कंप्लीट होगा और उसके बाद देखते हो दोनों चीज़ का यहाँ पर डॉक्यूमेंट जो है कंप्लीट यहाँ पर हो चुका है, ठीक है। इसके अंदर अगर आपको कोई वाटरमार्क ऐड करना है तो यहाँ पर इजीली आप वाटरमार्क को भी ऐड कर पाएंगे, ठीक है। ये मैं आपको जूम करके भी आपको बता देता हूँ। फिल्टर अगर आपको इसके अंदर कोई ऐड करना है तो यहाँ पर आपको फिल्टर का भी ऑप्शन मिलेगा, जिसके अंदर क्लिक करके आप फिल्टर कर सकते हो। एडिट वाला ऑप्शन मिलेगा, ऐड वाटरमार्क का ऑप्शन मिलेगा, ये सारे फीचर आपको मिल जाएंगे। तो यहाँ पर फिल्टर ऐड करना है तो इसके ऊपर क्लिक करके बहुत सारे अलग अलग आपको जो है फिल्टर मिल जाएंगे। चलिए यहाँ पर हम डन वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं और उसके बाद देखते तो यहाँ पर sign up for get one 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 year premium, यहाँ पर फ्री में आप प्रीमियम लेना चाहते हो तो वो भी यहाँ पर ये बता रहा है आपको फर्स्ट टाइम वन ईयर यहाँ पर ये फ्री दे रहा है। अगर आपको लेना चाहते हो तो ले सकते हो, नहीं तो यहाँ पर नेक्स्ट टाइम भी कर सकते हो, लेना चाहते हो तो साइन अप भी कर सकते हो, ठीक है। मैं फिलहाल के लिए नेक्स्ट टाइम करूँगा। और उसके बाद यहाँ पर जो है हमारे सामने हमारी जो पीडीएफ है वो कंफर्म हो चुकी है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर हम जो है क्या करेंगे, टिक वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम जो है क्या करेंगे, नेक्स्ट टाइम पे क्लिक करेंगे। तो गाइस जैसे यहाँ पर कंप्लीट करने के बाद यहाँ पर हम जो टिक वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे उसके बाद देखते तो यहाँ पर जो प्रोसेसिंग स्टार्ट हो जाएगी। अब गाइस देखते तो यहाँ पर ये जो है दोनों फोटो हमारी ऐड हो चुकी है। ये कंप्लीट वाली पीडीएफ, ये फर्स्ट एक पेज है और यहाँ पर ये तीसरा पेज है, ये दोनों वाला मिक्स वाला पेज है और ये सिंगल सिंगल पेज है, ठीक है। और भी अगर कोई ऐड करना तो इसके अंदर आप ईजिली जो है ऐड कर पाएंगे, ठीक है। उसके बाद आप देखेंगे नीचे की साइड में ऐड वाला ऑप्शन है, कोलाज वाला ऑप्शन है, शेयर वाला ऑप्शन है, एडिट पीडीएफ वाला ऑप्शन है और यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इस तरह का जो और भी बैच यहाँ पर आपको जो है मिल जाता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर हम ऊपर की साइड में जो टिक वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, जैसे टिक वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर आप जो है सेलेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर जैसे यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना आप सेलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है सेव टू गैलरी वाला ऑप्शन एक मिल जाएगा और शेयर वाला भी ऑप्शन यहाँ पर आपको जो है मिल जाता है, ठीक है। तो चलिए फॉर एग्जांपल के लिए हम शेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं और शेयर पीडीएफ वाला है और शेयर जेपीजी वाला है, जो भी आपको शेयर करना आप कर सकते हो। मैं शेयर पीडीएफ के ऊपर क्लिक करूंगा और व्हाट्सअप पे करना है, जहां पर भी आप करना कर सकते हो। मैं एग्जांपल के लिए फॉर एग्जांपल व्हाट्सअप मैंने कर लिया। उसके बाद यहाँ पर हम सेंड करेंगे, सेंड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो हमारा पीडीएफ बन के तैयार हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर हमारा पीडीएफ जो है सेंड हो जाएगा। देख तो यहाँ पर जो है पीडीएफ हमारा इस तरह से जो है सेंड हो चुका है, ठीक है।
तो ऑटोमेटिकली यहाँ पर ये सब कुछ बन के तैयार हो जाता है। आपको सिर्फ फोटो क्लिक करना है, ऑटोमेटिकली यहाँ पर जो बन के तैयार हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद इसे डाउनलोड वगैरह करना है तो वो भी ईजिली यहाँ पर आप जो डाउनलोड वगैरह कर पाएंगे, ठीक है। उसके बाद आप देखेंगे और भी कोई डॉक्यूमेंट यहाँ पर आपको स्कैन करना है तो वो भी कर पाएंगे। एक फाइल यहाँ पर आपकी सेव हो चुकी है। दूसरे अगर और भी ऑप्शन है जो भी सभी आपको यूज़ करना है तो वन बाय वन यहाँ पर आप जो यूज़ कर पाएंगे, ठीक है। तो इस तरह से आप अपने फ़ोन में Document Scanner App जो Oken CamScanner App है उसे यूज़ कर सकते हैं।